नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ए विद्या चैनल नंबर टेन पर। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी। आज के क्लास टेन के स्टूडेंट्स के लिए Social Science का सब्जेक्ट होने जा रहा है Water Resources। आप जानते हैं जब भी Water Resources की बात आती है तो हमारे जहन में कई सारे दृश्य उभरते हैं जहां पर पानी की समस्याएं होती हैं। कई सारे जगह हैं भारत की जहां पर अभी भी लोगों को बड़ी दूर तक पानी के लिए जाना पड़ता है और बहुत कम पानी में जीवन यापन करना पड़ता है। और पानी एक ऐसा तत्व है, अगर हम पूरे हमारे ज़रूरत की चीज़ों की बात करें तो उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो तत्व होते हैं उनमें से एक है। और इसीलिए जब चाँद या मंगल या किसी भी जगह पर हैबिटेशन की संभावनाओं की तलाश की जाती है या बात की जाती है तो सबसे पहले हवा के बाद यानी ऑक्सीजन के बाद पानी की ही खोज होती है, पानी की संभावनाओं की बात की जाती है। और इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे मेहमान, हमारे एक्सपर्ट आज जो जुड़े हैं उनका परिचय आप सबसे करवा देते हैं। हमारे साथ जुड़े हैं प्रबुद्ध असिस्टेंट प्रोफेसर प्रबुद्ध के मिश्रा, जो कि दिल्ली विश्वविद्यालय में ज्योग्राफी के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार नमस्कार।
और आप जानते हैं ये इंटरैक्टिव सेशन है, इसमें सत्र के दौरान आप हमारे मेहमान से, हमारे एक्सपर्ट से सवाल भी पूछ सकते हैं। इसके लिए आप हमारा मोबाइल नंबर नोट कर सकते हैं और ईमेल एड्रेस नोट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर है double eight double zero double four zero double five nine और ईमेल एड्रेस है D T H dot class ten at the rate C I E T dot N I C dot I N. तो इस तरह से आप हमसे जुड़े रहिए और आप अपने मन में कुछ सवाल अगर आपके इस सत्र के दौरान बनते हैं तो पूछिए और हमारे मेहमान को सुनिए, हमारे एक्सपर्ट को सुनिए। सर, सबसे पहला प्रश्न ये पूछूंगा कि why water resource is such so important for us?
जी, सो दर्शकों को आ, मैं बहुत धन्यवाद करता हूं और आज का विषय बहुत महत्वपूर्ण है। और आ, आप लोगों ने सुना है कि बचपन से बच्चों आप लोगों ने सुना होगा कि जल ही जीवन है। तो अगर हम वाटर एज ए रिसोर्स की बात करें तो रिसोर्स तो एक इंग्लिश टर्म है, कोई भी ऐसी चीज़ जो कि यूटिलिटी देती है उसको हम रिसोर्स कहते हैं। लेकिन अगर जब हम जल की बात करते हैं तो ये जल जो है जीवन है, चाहे वो जीवन मनुष्य के लिए हो, प्राणियों के लिए हो, वनस्पतियों के लिए हो। और अगर इसके हम वैल्यूज़ की बात करें, अगर वाटर के वैल्यू की बात करें तो इसके पास इकोलॉजिकल वैल्यू है, इसका फिलोसफिकल वैल्यू है, रिलीजियस वैल्यू है। तो ये जल जो है अपने आप में प्राणी जीवन को जीवित रखने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और जल जो है ये सिर्फ ना हमें एग्रीकल्चर को सपोर्ट करता है, बल्कि जितने भी प्राणी जगत हैं उन सब के जीवन का आधार जो है वो जल है। इसलिए इसका अध्ययन हम स्कूल में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटी, बल्कि हर जितनी भी गवर्नमेंट की बड़ी बड़ी पॉलिसीज़ बन रही हैं उसमें भी जल का कहीं ना कहीं एक पक्ष ज़रूर रहता है, जिसमें हम उसके कंजर्वेशन की बात करते हैं, उससे जुड़े जितने भी मुद्दे हों, चाहे स्कैसिटी का मुद्दा हो, चाहे यूटिलाइजेशन का मुद्दा हो, उसमें हम ज़रूर उसका एक पक्ष रखते हैं। और और आप लोग ने देखा होगा कि तक तकरीबन थ्री फोर्थ जो पूरा विश्व का जो एरिया है वो जल से ही पूर्ण है। इसलिए हम शायद पृथ्वी को ब्लू प्लेनेट भी कहते हैं। तो इस तरह से अगर हम देखें तो जल का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है हमारे जीवन को चलाने में और इस पूरी पृथ्वी की संरचना को भी बनाने में जो जल है वो बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है।
जी।
तो आ, मैं आप लोगों के लिए कुछ पीपीटीज़ लेके आया हूँ जिस पे हम बात करेंगे और ये पूरा जो मेरा आउटलाइन रहेगा इसमें मैं वाटर स्कैसिटी की थोड़ी सी बात करूँगा, कंजर्वेशन मैनेजमेंट की बात होगी, मल्टीपर्पज़ जो रिवर प्रोजेक्ट्स हैं जिनके द्वारा हम कैसे अपने जल को संरक्षित कर सकते हैं, कैसे हम अपने जल को रेगुलेट कर सकते हैं, उनकी बातें होंगी। रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो कि बहुत ही सदियों से चली आ रही एक हमारी परंपरा है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे और हम देखेंगे कि कैसे हम इन सारी जो जल के जो रिसोर्सेज हैं, जल को हम किस तरह से इंटीग्रेट करके हम उसको देख सकते हैं। तो अगर Water Resource की बात करें तो जैसा मैंने बताया और जैसा कि इंट्रोडक्शन में आपने भी बताया कि जल जो है वो एक इस यूबिक्विटस रिसोर्स और ये प्रकृति में पाया जाने वाला रिसोर्स है। इस पे पहले किसी का इस तरह से अधिकार नहीं हुआ करता था, लेकिन अगर आज हम देखें तो जो ये रिसोर्सेज, ये Water Resource है, ये धीरे धीरे जो है इसको एक कॉमोडिटाइज किया जा रहा है, ठीक है। तो वैसे अगर हम देखें तो थ्री फोर जो है वो पूरा हमारा पृथ्वी का जो एरिया है वो कवर्ड है, लेकिन जब हम इसके प्रोपोर्शन की बात करते हैं, जो जिस वाटर को हम यूटिलाइज कर सकते हैं वो हिस्सा बहुत ही कम है। और आ, आप आ, देख सकते हैं स्लाइड में कि जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अर्थ वाटर है उसमें तकरीबन 97% जो आ, जो हमारा जो जल जो कि अवेलेबल है पृथ्वी पे वो सैलाइन वाटर है, वो समुद्र में, सी में, ओशंस में उपलब्ध है। और जो फ्रेश वाटर की जो मात्रा है वो बहुत ही कम है, सिर्फ तीन परसेंट जो ये जल है वो पीने योग्य है या पोर्टेबल वाटर है या फ्रेश वाटर है। और उसमें भी अगर हम फर्दर उसको क्लासीफाई करें तो आप देख सकते हैं कि जो ग्राउंड वाटर है उसका जो शेयर है तो तकरीबन तीस परसेंट के आसपास है, और जो जो आइस कैप्स, ग्लेशियर्स और जो हमारा नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है और जो ग्लेशियर्स में जो संचित जल है उसकी, उसका जो शेयर तकरीबन 69-70 परसेंट के आसपास है। और कुछ हमारे लेक्स हैं, स्वैम्स हैं, अगर फर्दर हम उसको क्लासीफाई करते हैं तो जो रिवर्स हैं तकरीबन दो परसेंट का हिस्सा है, स्वैम्स के पास तकरीबन ग्यारह परसेंट का हिस्सा है, 87 परसेंट जो है वो फ्रेश वाटर जो है लेक्स में पाया जाता है। तो ये एक पूरा एक हॉलिस्टिक एक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अर्थ वाटर का एक ये डायग्राम था जिसके माध्यम से हमने समझा। और हम स्कैर्सिटी की बात करें कि भाई जब पूरा 97 परसेंट के आसपास पूरा जल ही है पृथ्वी पे, तो बच्चों फिर प्रॉब्लम क्या है, वाई देयर इज स्कैर्सिटी। तो सबसे पहले बात यह है कि आ, मैंने बताया कि 97 परसेंट के आसपास जो जल है वो यूजेबल नहीं है, उसको हम उस तरह से प्रयोग में नहीं ला सकते। हालांकि बहुत सारे ऐसे डेवलप्ड नेशंस हैं, मिडिल ईस्ट में आप देख सकते हैं, या फिर बहुत सारे ऐसे देश जहाँ पे पानी की बहुत कमी है, वो सी वाटर को आरओ के थ्रू उसको प्रोसेस करके उसको ड्रिंकिंग वाटर में कन्वर्ट करते हैं, उसको यूटिलाइज़ कर रहे हैं। लेकिन ये जो है ये प्रोसेस बहुत ही महंगा है और बहुत सारे ऐसे जो डेवलपिंग देश हैं या अंडर डेवलपिंग देश हैं उनके लिए मुश्किल हो जाता है कि इस तरह से वो पानी को जो है वो पोर्टेबल या फिर ड्रिंकिंग के पर्पज़ में लेके आएँ। तो उसमें क्या होता है कि जो स्कैर्सिटी है इसका डिस्ट्रीब्यूशन बड़ा ही जो स्पेस और टाइम में जो पानी का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो बड़ा ही स्क्यूड है। कहीं पे वाटर की अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे ऐसे हमारे क्षेत्र हैं जैसे डेजर्ट का तकरीबन वन थर्ड हिस्सा जो है भारत का जो है वो डेजर्ट है। इस तरह से बहुत सारे कॉन्टिनेंट्स में जो डेजर्ट के हिस्से हैं वहाँ पे पानी की उपलब्धता बहुत कम है, या फिर वहाँ पे ग्राउंड वाटर की अवेलेबिलिटी भी बहुत कम है और जो बारिश होती है वो भी 25 सेंटीमीटर से काफ़ी कम होती है। तो इस केस में क्या होता है कि वहाँ पे वो एंडेमिक वाटर स्कैर्सिटी वाले रीजन्स हैं। और बहुत सारे ऐसे भी क्षेत्र हैं जैसे आप देख सकते हैं कि हम्म, बहुत सारे ऐसे भी क्षेत्र हैं जहाँ पे पर्याप्त बारिश होती है, वहाँ पे फ्लड का भी एरिया है, उसके बावजूद भी वहाँ पे वाटर की स्कैर्सिटी हो जाती है। जैसे कलकत्ता में आपने कुछ साल पहले देखा होगा, इतना बारिश हो गई, इतना इतना ज़्यादा पानी हो गया कि ड्रिंकिंग वाटर वहाँ पे मिलना मुश्किल हो गया, जितने भी वेल्स थे सब फ्लडेड हो गए। तो वाटर क्वालिटी का भी एक कंसर्न रहता है कि किस तरह का पानी उपलब्ध है। तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि एक्सेसिव वाटर यूज़ और अनइक्वल एक्सेस भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है वाटर स्कैर्सिटी को लेके। लार्ज ग्रोइंग पॉपुलेशन, जो हमारी जो इतनी बड़ी जनसंख्या है, कहीं ना कहीं वो उसके ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता पड़ती है, तो वो भी कहीं ना कहीं एक प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है जो कि स्कैर्सिटी का एक रीजन है। और, और इतना, इतनी बड़ी पॉपुलेशन है तो उसको आ, खाने के लिए, उसकी फूड सिक्योरिटी के लिए, न्यूट्रिशन सिक्योरिटी के लिए हमें एग्रीकल्चर को सस्टेन करना होगा और एग्रीकल्चर को सस्टेन के लिए वाटर जो है एक वाइटल रिसोर्स है, उसके बिना हम एग्रीकल्चर को प्रैक्टिस नहीं कर सकते। तो ये सारी ऐसी चीज़ें हैं।
जिस जो कि हम हमारे पूरे जो रिक्वायरमेंट है, अगर यूटिलाइजेशन की बात करें तो इंडस्ट्रियल यूटिलाइजेशन के लिए हमें बहुत सारा जितने भी इंडस्ट्री सेटअप होती है उनमें कहीं ना कहीं हमें वाटर की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है, किसी न किसी रूप में हमें वाटर की ज़रूरत पड़ती है। तो ये सारे ऐसे मल्टीपल सेक्टर्स हैं और जो नॉलेज का डोमेन इतना बढ़ गया है, बहुत सारे इंडस्ट्रियल सेटअप्स यूनिट्स लगनी शुरू हो गई हैं, कहीं ना कहीं उन सब में वाटर की किसी न किसी रूप में ज़रूरत होती है। तो इतना ज़्यादा प्रेशर है हमारे Water Resource पे, तो उसके चलते हमें स्कैसिटी देखने को मिल रही है। अब आप पीपीटी में देख सकते हैं कि हमें क्यों ज़रूरत है वाटर को कंजर्व करने के लिए। तो मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, इसमें हमें समझने की ज़रूरत है कि वाटर की जो अवेलेबिलिटी है वो धीरे धीरे कम हो रही है। उसमें बहुत सारे पर्सपेक्टिव हैं, उसमें रिच पुअर का पर्सपेक्टिव है, जेंडर का पर्सपेक्टिव है, कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जो एंडेमिकली वाटर डेफिसिट रीजन है, वहाँ पे पानी की उपलब्धता कम है, कुछ ऐसे रीजन है जहाँ पे कि ज़्यादा बारिश होती है, जो कि बहुत बहुत सारी नदियाँ उन उन क्षेत्रों को ड्रेन करती है, वहाँ वाटर की अवेलेबिलिटी बेटर है। तो उसमें हम देख सकते हैं कि वाटर की कंजर्वेशन की हमें लिए हमें इसलिए आवश्यकता है क्योंकि वाटर की स्कैसिटी हो रही है और हमारे जितने भी एक्वेटिक इकोसिस्टम्स हैं जो कि सिर्फ ना ही ना ही जो फिशेस और मछलियाँ और सी फूड और जो सी प्लांट्स है उसको सस्टेन करते हैं, उनके लिए भी वाटर की उतनी ही ज़रूरत है, खास करके उनका एक सिस्टम मेंटेन करने के लिए। नदियाँ हैं, नदियाँ धीरे धीरे सूख रही हैं, उसमें डैम्स बनाए जा रहे हैं, तो उसमें क्या है कि नदियों को भी सस्टेन करने के लिए एटलीस्ट 33% जो वाटर है नदियों का उसमें ऑलवेज फ्लो करता रहना चाहिए, उनकी रिवर इकोलॉजी को मेंटेन करने के लिए, उसमें जो भी जीव जंतु रहते हैं उनको, उनके हैबिटेट को जीवित रखने के लिए एटलीस्ट 33% वाटर एनी टाइम उस रिवर में होना चाहिए। लेकिन आजकल हम डैम बना के टैप कर देते हैं वाटर को और उसके मल्टीपल यूज हो सकते हैं, but at the same time we have also focus on the ecosystem of the river. Agriculture efficiency बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, हमारे पास high yielding variety of seeds हैं ग्रीन रेवोल्यूशन में जो आए, और बहुत सारे ऐसे क्रॉप्स हैं जो कि वाटर एक्सटेंसिव कॉस्ट हैं, वाटर एग्जॉस्टिव क्रॉप्स हैं, तो उनको भी पानी की ज़रूरत ज़्यादा होती है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि uh, जो वाटर को हमें बहुत ज़्यादा कंजर्व करने की ज़रूरत है। क्लाइमेट चेंज का इशू है, ग्लोबल बॉइलिंग है, ग्लोबल वार्मिंग है, और बहुत हम देख सकते हैं कि हमारे ओशंस भी आजकल बहुत सारा पोल्यूशन ओशन में हम देख सकते हैं, ढेर सारा प्लास्टिक और बहुत सारा पेस्टिसाइड और जो रेसिड्यू है, क्रॉप रेसिड्यू से लेके इंडस्ट्रियल रेसिड्यू हमें जो है स्क्रैप्स हमको मिडिल ऑफ द ओशन देखने को मिलते हैं। तो ये सारा जो है, इन सारी चीज़ों को अगर हम एड्रेस करेंगे प्रॉपरली तो हमें हमें एक बेहतर दिशा मिल सकती है वाटर को कंजर्व करने की।
सर, एक ज़िक्र किया आपने डैम्स का, तो डैम के जो पहलू आपने बताया कि 33% वाटर्स को अपने फ्लो में रखना पड़ेगा ताकि जो इकोसिस्टम है, इकोलॉजी है पूरी इस नदी के रास्ते में, वो बिल्कुल जीवित रहे और नदी समृद्ध बनी रहे, क्योंकि वो नदी समृद्ध रहेगी तो अपने आसपास के क्षेत्रों को किसी न किसी रूप में समृद्ध या पोषण देती रहेगी।
जी। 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 बिल्कुल।
तो डैम क्या, डैम का जो इम्पैक्ट है, क्या वो सिर्फ नेगेटिव हमारे ह्यूमन सिविलाइजेशन पर अगर हम बात करें तो क्या नेगेटिव इम्पैक्ट ही डालता है या उसके कुछ पॉजिटिव एस्पेक्ट भी हैं?
जी। नहीं, बहुत अच्छा प्रश्न है आपका।
जी।
डैम्स जो हैं वो इनिशियली तो अगर हम हमने उनको सेटअप किया और ह्यूमैनिटी या मानव समाज किसी चीज़ को लेके आता है तो वो मानव समाज के बेहतरी के लिए, उसके सोशल वेलबींग के लिए, इकोनॉमिक वेलबींग के लिए, उनका जीवन स्तर अच्छा हो, लोगों के क्वालिटी ऑफ लाइफ में एक वृद्धि हो, ये विचार करके हम कोई भी कॉन्सेप्ट या कोई भी इस तरह का स्ट्रक्चरल जो और हाइड्रोलिक जो सिस्टम हम लेके आते हैं तो वो विचार रहता है, ठीक है। तो इनिशियली जब डैम्स बनना शुरू हुए, उनके भी अलग अलग प्रकार हैं, तो वो डैम जो हमने बनाया था उनका ये पर्पस था कि हम वाटर को रिवर्स पे टैप करेंगे, उससे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बनाएंगे, उसमें फिशरीज डेवलप करेंगे, इको टूरिज्म डेवलप करेंगे और डैम के माध्यम से हम नदियों के पानी को रेगुलेट करके, चैनलाइज करके, कैनाल के माध्यम से हम एग्रीकल्चर को भी अपने बूस्ट करेंगे। तो ये सारे जो हैं एस्पेक्ट्स, पॉजिटिव एस्पेक्ट्स थे जिनको लेके डैम्स बनाए गए। और हमारे देश में बहुत सारे, ऑलमोस्ट जितनी भी हिमालयी नदियां हैं, कहीं ना कहीं उस पर डैम्स आपको देखने को मिल जाएंगे, कई फेजेस में डैम्स हैं। इवन आप अगर नीचे की तरफ जाएं तो पेनिनसुलर रिवर में भी आप देख सकते हैं कि बहुत सारे डैम्स आप, आपको विजिबल होंगे। मैं आपको ये फिगर के माध्यम से आपको दिखाना चाहूँगा। आप देख सकते हैं कि बहुत सारे डैम्स हैं। आप महानदी पे जाएं तो आपको हीराकुंड डैम मिलेगा, आपको कोयना डैम मिलेगा, आपको टिहरी डैम है, नर्मदा डैम है, सरदार सरोवर डैम जो कि नर्मदा पे है, तीस्ता रिवर पे, तो ऑलमोस्ट भाखड़ा नांगल डैम सतलज नदी पे, बहुत सारे डैम्स हैं। आप पीपीटी पे देख सकते हैं कि मैंने उनको उनके डैम्स के साइड इफ़ेक्ट्स भी लिखे हैं और उनके जो यूजेस हैं उनको भी मैंने मेंशन किया हुआ है। तो लेकिन कालांतर में जब हम जब डैम्स जो है जब ओवरवेट हो जाते हैं, सिल्टेशन उसमें बहुत ज़्यादा होता है, नदियाँ जो रिवर को इरोड करके अपने साथ जो मटेरियल लेके आती हैं वो जब उनकी मात्रा ज़्यादा हो जाती है, जो बेड लोड ज़्यादा हो जाता है, तो कई बार जो है अर्थक्वेक के आ, के आने के समय या फिर और भी कुछ कारण होते हैं जो जैसे सिल्टेशन ज़्यादा हो गया और बैलेंस अगर इसका डैम का बहुत प्रॉपर नहीं रहा या फिर डैम बहुत पुराना हो गया और उसमें जो जो उसमें टेक्निक है वो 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 पुरानी हो गई, तो उस केस में क्या हो, या फिर ड्रेजिंग प्रॉपर नहीं हो पा रहा है, तो उस केस में कई बार हमें डैम फेल्योर के भी जो इंसिडेंसेस है देखने को मिलते हैं। रिसेंटली हमने दो तीन साल पहले आपने देखा केरला में फ्लड आया हुआ था, वो एक डैम फेल्योर का फ्लड था। तो इस तरह से डैम्स के पॉजिटिव भी यूजेस हैं और उसके नेगेटिव भी इम्पैक्ट्स हमें कई बार देखने को मिलते हैं। हालांकि फ्लड फ्लड को कंट्रोल करने के लिए ही बेसिकली ये डैम्स को कंस्ट्रक्ट किया जाता है और उसके बाई प्रोडक्ट्स बहुत सारे हैं, उसके बहुत सारे यूजेस हम करते हैं। और इस तरह से हम देख सकते हैं कि डैम्स जो हैं वो बहुत मेजर रोल, जवाहरलाल नेहरू ने बोला बताया था कि dams are the temples of India. जब हम आज़ाद हुए थे और हमारे पास एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी बहुत पुअर थी, हमारी फूड सिक्योरिटी को हमने अचीव नहीं किया था, तो उस समय क्या था कि हमारा जो फोकस था आफ्टर इंडिपेंडेंस कि हम कैसे अपने फूड सिक्योरिटी को बढ़ाएं, अपने ग्रेनरी को कैसे बढ़ाएं और कैसे हम अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी को मेंटेन करें, per capita per unit of land agriculture को हम कैसे बढ़ाएं, तो उसमें डैम्स का बहुत बड़ा रोल रहा है। हालांकि चीज़ें बदलती रहती हैं तो उसके इल इफ़ेक्ट्स भी हम हमें देखने को आ, आ, मिलते हैं। और आप आपने बिल्कुल सही कहा, जैसे कि मल्टीपर्पज़ रिवर प्रोजेक्ट्स हमारे पास इंडिया में आप देखें तो इंडिया में बहुत सारे मल्टी मल्टीपर्पज़ रिवर प्रोजेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं, चाहे वो पेनिनसुलर रिवर्स हों, चाहे वो आ, हमारे पेरिनियल हिमालयन रिवर्स हों, ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम हो, तकरीबन सब पे कहीं ना कहीं और मेजॉरिटी तकरीबन 22-25 परसेंट तक का जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जो जनरेट होता है हम इन उसके माध्यम से हम इसको जनरेट करते हैं। और मैं एक और बात करना चाह रहा था थ्री आवर्स का, और ये इवन यूनाइटेड नेशंस में भी इसकी बात की जाती है कि ये जो वाटर की जो एफिशिएंसी है और वाटर को अगर हम वाटर सिक्योरिटी की अगर हम बात करते हैं तो ये थ्री आवर्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जो कि स्ट्रैटेजी और प्रिंसिपल है एक हॉलिस्टिक सॉल्यूशंस जो हमें प्रोवाइड करते हैं। फर्स्ट आर है reduce efficiency of water use, reducing water footprint. सबसे पहला है कि हमें अपने पानी के कंजम्पशन को हमें थोड़ा रैशनलाइज करना है। We have to reduce the consumption of the water, utilize a sustainable consumption, ये बहुत ज़रूरी है। आ, आप देख सकते हैं शहरों में आ, जो आ, हमारे इस तरह का वॉशरूम्स जिस तरह से डिज़ाइन होते हैं उसमें पंद्रह से लेकर बीस लीटर तक पानी एक फ्लश में जाता है। तो हमें इस तरह के जितने भी फिटिंग्स हैं उसको रेट्रो फिटिंग्स को उसको फिर से रीडू करना होगा। इस तरह से हमें टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट करना होगा कि हम पानी को कम से कम उसको आ, उसको वेस्ट करें। दूसरा रीयूज़ का कंसेप्ट, रीयूज़ का कंसेप्ट बहुत पुराना कंसेप्ट है और हमें आ, पानी को रीयूज़ करना है। अगर हम हमारा पानी बचता है, अगर उसको हम अपने पौधों में डाल सकते हैं, उसको एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, या फिर उस जो इंडस्ट्रियल वाटर, जो वेस्ट वाटर है, उसको हम फिर से रिसाइकल करके उसको फिर से हम आ, उसको हम आ, दूसरे प्रयोगों में ला सकते हैं। ट्रीटमेंट प्लान के थ्रू हम उसको प्रोसेस कर सकते हैं। थर्ड हमारा रिसाइकल, और रिसाइकल का भी कॉन्सेप्ट जो है वो दोनों से मिलता जुलता है और हमारे पास बहुत सारे ऐसे टेक्नोलॉजीज़ आ गई हैं जिसके द्वारा हम पानी को रिसाइकल करके हम उसको डिफरेंट यूज़ में ले आ सकते हैं। तो ये थ्री आर्स वेरी इंपॉर्टेंट है और स्टूडेंट्स आप लोगों को भी चाहिए कि किस तरह से हम वाटर की जो ये डेफिसिट है या वाटर को हम किस तरह से उसके वेस्टेज को रोकें और किस तरह से हम ये रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल के कॉन्सेप्ट को अपने जीवन में लेके आएँ। और आ, आगे मैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग की बात करूंगा। रेन वाटर हार्वेस्टिंग एक बहुत ही पुराना कॉन्सेप्ट है जो कि आपकी किताबें भी दिया गया है और आज के कॉन्टेक्स्ट में ये जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो गया है क्योंकि आप चाहे डेवलप नेशंस को देख लें, चाहे डेवलपिंग नेशंस को देख लें, चाहे लीस्ट डेवलपिंग नेशंस को देख लें, ये वाटर की जो स्कैसिटी, वाटर की जो अवेलेबिलिटी की प्रॉब्लम है, चाहे वो हम क्वांटिटी की बात करें या क्वालिटी की बात करें, वो एक बहुत बड़ा इशू बन के आया है। तो उस केस में क्या करें, हमारे जो नदियों का जो डिस्चार्ज है वो धीरे धीरे कम हो रहा है, जो हमारा जो रेनफॉल का जो नेचर है वो इरेटिक हो रहा है, बहुत थोड़े समय में बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है, कई बार लॉन्ग स्पेल्स ऐसे होते हैं जिसमें कि बारिश नहीं होती है। तो इस केस में हमें क्या है कि जब भी हमें वाटर हार्वेस्टिंग के लिए जब भी हमें मौका मिले हमें उसके लिए ज़रूर जाना चाहिए। और कई तरह के वाटर हार्वेस्टिंग होते हैं, आपके बुक्स में दिया गया है। हिल एरियाज़ में आप देखते हैं, हिमालयन, वेस्टर्न हिमालय में स्पेशली गुल और कुल चैनल्स के माध्यम से हम वाटर को कंजर्व करते हैं। रूफ टॉप वाटर हार्वेस्टिंग जो है सबसे फेमस और सबसे widely adopted water harvesting technique है जो कि काफ़ी सदियों से चली आ रही है। हालांकि पहले इतनी पानी की समस्या नहीं थी क्योंकि पॉपुलेशन कम थी, फिर भी हमारे पूर्वज, हमारा जो एक पारंपरिक जो ज्ञान है इंडिजिनस और ट्रेडिशनल नॉलेज में अगर हम देखें, स्क्रिप्चर्स में देखें, बुक्स में देखें, तो हमें ये देखने को मिलता है कि पहले भी वाटर कंजर्वेशन की जो ये टेक्निक्स थी उनको यूज़ किया जाता है। अगर हम कश्मीर सेमी सॉरी हम राजस्थान के एरिड और सेमी एरिड रीजन की बात करें तो वह खादिन सिस्टम है, जैसलमेर में जोहार्स हैं, टंकाज एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। टंकाज में राजस्थान में बीकानेर, फलोदी और बाड़मेर के आसपास एक बड़ा सा सिस्टम बना के उसमें पानी स्टोर किया जाता है और उसके ऊपर घर बनाया जाता है। तो क्या है, वो घर भी ठंडा रहता है और थ्रू आउट द ईयर जो टंकाज का पानी जो है वो टंकाज बहुत बड़े होते हैं, एक बड़े रूम के साइज़ के बनाए जाते हैं और वो पानी को कंजर्व करने की एक ट्रेडिशनल पद्धति है जो कि राजस्थान में देखी जाती है। अगर बैम्बू ड्रिप इरिगेशन की बात करें तो मेघालय और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, वहाँ पे बहुत सारे ऐसे बैम्बू ड्रिप इरिगेशन जिसमें कि पानी का वेस्टेज बहुत मिनिमल होता है और ग्रेविटी को यूज़ करके हम एक स्थान से दूसरे स्थान को हम पानी ले जाते हैं और अपने एग्रीकल्चर को के लिए उसको यूज़ करते हैं। तो अगर इस तरह से हम देखें तो ये जो पूरा जो वाटर का जो एक हाइड्रोलॉजिकल साइकिल है, कहीं ना कहीं वो पानी एक हमारा यूबिक्यूटस रिसोर्स है और जो प्रकृति में जो पानी है वो अलग अलग फॉर्म्स में, चाहे सॉलिड हो, चाहे वो लिक्विड हो, चाहे वो गैसियस फॉर्म में, अलग अलग फॉर्म्स में वो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल में वो सर्कुलेट होता रहता है। और अगर मैं इसके स्पेशियल डिस्ट्रीब्यूशन की जैसे मैंने पहले भी बात की, तो इसका जो स्पेशियल डिस्ट्रीब्यूशन अगर हम देखते हैं तो बड़ा ही अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। लेकिन हाँ, मैं यहाँ पे ये ज़रूर कहना चाहूँगा बच्चों कि ये जितना भी वाटर हमारे पास यूज़ के लिए अवेलेबल है, अगर उसका जुडिशियल अगर जुडिशियल तरीके से अगर उसका हम उपयोग करते हैं, उसको यूटिलाइज़ करते हैं और उसका एक उसका एक डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम अगर हम अगर उसको सही रखते हैं तो वो बड़ा ही जितना पानी है वो पर्याप्त है कि हम हम काफ़ी समय तक उसको उसको हम यूज़ कर सकते हैं और किसी को पानी की समस्या होने वाली नहीं है। इसी कड़ी में मैं जल जीवन मिशन की बात करना चाहूँगा। जल जीवन मिशन जो है वो भारतीय भारत सरकार की बहुत ही प्रेस्टिजियस योजना है। उसमें थी कि 2024 तक हम जितने भी रूरल हाउस होल्ड्स हैं उन तक हम टैप वाटर के माध्यम से हम सबको क्लीन पोर्टेबल वाटर सबको दें। 55 लीटर तक की बात थी। हालांकि बहुत सारे स्टेट्स ने इसको अडॉप्ट किया और तकरीबन बहुत सारे स्टेट्स में काफ़ी अच्छा काम चल रहा है और और वाटर जो है वो टैप के माध्यम से मिलना शुरू हो गया है। और इसमें सिर्फ वाटर टैप से देने की बात नहीं थी, इसमें वाटर के बारे में वाटर लिटरेसी की भी बात थी, एक्सटेंशन एजुकेशन की बात थी, लोगों को अवेयर करने की बात थी, लोगों को ट्रेन करने की बात थी कि किस तरह से हम लोगों को जो है वाटर के बारे में, उसके इम्पोर्टेंस के बारे में, उसके यूटिलाइजेशन के बारे में, उसको हम कैसे स्वच्छ रखें, किस तरह से हम वाटर को जुडिशियली उसको हम यूटिलाइज़ करें ताकि उसका वेस्टेज कम हो, उसको हम रीयूज़ कर सकें। इस तरह से आ, उसका जो जल जीवन मिशन है उसका बहुत ही व्यापक हमें उसके रिजल्ट्स देखने को मिले हैं। नमामि गंगे परियोजना है जिसमें कि वाटर के आ, की स्वच्छता को लेके बात की गई है और रिवर जो गंगा है उसके दोनों तरफ एक ग्रीन पट्टी का निर्माण किया गया है जिसके द्वारा हम वाटर को प्योरीफाई कर सकते हैं और जितने भी जो ड्रेन्स हैं उनको गंगा में जाने से पहले उनको सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगा के उनको ठीक करने की बात कही कही गई है। और लास्ट में मैं एक और बात उसमें जोड़ना चाहता हूँ कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, जो कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सिक्स है, वो भी बात करता है access of water and sanitation for all. विश्व में जितने भी लोग हैं उनको वाटर का एक्सेस हो और सबके लिए सैनिटेशन की व्यवस्था हो। तो इस तरह से हम वाटर को कंक्लूड कर सकते हैं। तो मेरी तरफ से इतना धन्यवाद।
जी। जी। बहुत अच्छी जानकारी सर आपने दी और निश्चित रूप से हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो पानी के महत्व को समझते होंगे और अब तक जैसा कि आपने शुरुआत से ही कहा कि बहुत सारे अपनी कक्षाओं में, बहुत सारी पाठ्यपुस्तकों में पानी के महत्व के बारे में पढ़ा भी होगा और अब इतने मैच्योर हो चुके हैं बच्चे दसवीं के कि उनको पता है पानी का महत्व क्या है।
जी।
और पानी का जैसा सर ने बताया कि बहुत ही अच्छी लाइन थी कि अगर उसका समझदारी से इस्तेमाल किया जाए तो पृथ्वी पर जितना भी पानी अवेलेबल है वो निश्च कम नहीं पड़ेगा, वो सभी के लिए पर्याप्त है। लेकिन इसमें अगर हम शहरों में देखें तो शहरों में जो पानी का इस्तेमाल है कई बार जितनी उपयोगिता, जितना उपयोग करना चाहिए उससे ज़्यादा इस्तेमाल होता है और इसमें हम छोटे-छोटे कदम उठा करके पानी के संरक्षण के लिए प्रयास कर सकते हैं। जैसे जब हम अक्सर सुबह के समय ब्रश कर रहे होते हैं या बहुत सारे लोग सेविंग कर रहे होते हैं, उस दौरान टैप खुला छोड़ देते हैं, तो इस पर जब हम जल संरक्षण की बात आती है तो अक्सर इस तरह के वीडियो, इस तरह के विजुअल्स दिखाए जाते हैं कि ये सही प्रथा या सही ट्रेडिशन नहीं है।
जी, जी, बिल्कुल।
अगर पानी को बचाना है तो थोड़े-थोड़े कंट्रीब्यूशन से हम अपनी सोसाइटी को, अपने देश को अपना योगदान दे सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि हर किसी को निकल के समाज के लिए कुछ करना है, अपना जो रोज़मर्रा का काम है उसको करते हुए हम इस तरह से कर सकते हैं। सर, इतनी अच्छी जानकारियाँ आपने दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया हम अदा करना चाहेंगे NCERT की तरफ से, और शुक्रिया अदा करना चाहेंगे अपने सभी दर्शकों का जो हमारे साथ जुड़े रहते हैं और शिक्षा और जागरूकता के कार्यक्रमों में सहभागिता करते हैं।
धन्यवाद, धन्यवाद।
आपको कैसे लगते हैं हमारे कार्यक्रम, अपनी प्रतिक्रिया में दिए गए या बताए गए ईमेल एड्रेस पर ज़रूर लिखें। और अगले सत्र के लिए आप जुड़े रहिए। अगला सत्र हम लेकर आएंगे थोड़ी देर में, जो होगा क्लास नाइन्थ के साइंस स्टूडेंट्स के लिए और टॉपिक होगा force and laws of motion. और इससे पहले कि आपसे विदा ले लें, आपको इस सत्र के लिए पाठ्यपुस्तकों के संबंध में कुछ ज़रूरी सूचनाएं दे दें। आप जानते हैं नई शिक्षा नीति के तहत पाठ्यपुस्तकों में परिवर्तन किए गए हैं और ये पाठ्यपुस्तकें अभी हर जगह नहीं पहुंच सकी हैं, तो अगर आप तक नहीं पहुंची हैं आप उन्हें प्राप्त कर सकते हैं अलग-अलग माध्यमों से। सेल्स काउंटर्स NCERT के अवेलेबल हैं देश के कई शहरों में, न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, कोलकाता और गुवाहाटी में, जहां सुबह साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे के बीच में आप पाठ्यपुस्तकें प्राप्त कर सकते हैं। और ये सप्ताह के सातों दिन, यहाँ तक कि छुट्टियों के दिन भी ये काउंटर खुले रहते हैं। इसके अलावा आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। ऑनलाइन ऑर्डर करने के लिए आपको लॉग ऑन करना होगा हमारी website N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N. इसके अलावा आप अगर चाहते हैं ऑनलाइन जो सॉफ्ट कॉपीज़ हैं, पीडीएफ वर्जन, वो भी डाउनलोड करने का ऑप्शन आपके सामने है, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आप लॉग ऑन कर सकते हैं हमारी वेबसाइट्स और एप्लीकेशंस जो हैं NCERT, पाठशाला और दीक्षा। तो इन जानकारियों के साथ आप सभी से विदा चाहूँगा, लेकिन आप बने रहिएगा लगातार शिक्षा और जागरूकता के कार्यक्रमों के लिए ई विद्या के साथ। नमस्कार।